अस्सलामुअलैकुम and welcome back to my channel. आज के व्लॉग में मैं अपने हस्बैंड के लिए surprise DINNER रेडी करने लगी हूँ और Chinese menu है। DINNER स्टार्ट करने से पहले मुझे याद आया कि मेरी Green Chutney भी ख़त्म हुई हुई है। मैं पूरे एक मंथ की Green Chutney बना के स्टोर कर लेती हूँ। मुझे कई डीएम्स आए हुए थे। मेरी एक वीडियो जो सबसे ज़्यादा जिस पे अब तक के व्यूज़ आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, उस वीडियो से मुझे बहुत सारे डीएम्स आए थे कि आपकी Green Chutney किस तरह से पूरा मंथ सही रह जाती है। हमारी चटनी तो ख़राब हो जाती है और उससे स्मेल भी आने लग जाती है, तो काइंडली इसकी पूरी रेसिपी शेयर कर दें। तो मैंने कहा कि मैं चटनी बनाने तो लगी हूँ, क्यों ना साथ साथ इसकी रेसिपी भी रिकॉर्ड करके आप लोगों से शेयर करूँ। प्लस मैंने Green Chutney के अंदर एक नई चीज़ की एडिशन की है जिसकी वजह से इसका जायका और भी ज़्यादा तबाही हो गया है। घर वाले भी पूछते हैं कि अब चटनी का जायका पहले से बहुत ज़्यादा कमाल है, क्या इसमें ऐसा ऐड किया है? तो वो क्या चीज़ है वो भी मैं एंड में ऐड करती हूँ और एंड में ही बताऊँगी आप लोगों को। तो ये देखिए जी, मैंने सब्ज़ मिर्चों की जितनी भी डंडियाँ थी उतार ली हैं। टमाटर के ऊपर से भी जो उसका मुंह था वो अलहदा कर दिया है। धनिया मेरा तकरीबन साफ़ ही था क्योंकि अभी फ्रेश लेके आई थी, तो उसके पीछे से रफ़ रफ़ डंडियाँ मैंने काट ली हैं। और जो पुदीना है इसके पत्ते बड़े बड़े हैं तो पत्ते मैं अलहदा कर लूँगी और डंडियाँ इसकी मैं अलहदा कर लूँगी। चीज़ों का हिसाब किताब मैं इस तरीके से रखती हूँ कि अगर मैं दो गुट्ठियाँ पुदीने की हैं तो एक गुट्ठी इसमें मैं धनिए की लूँगी और इसके अलावा एक मुट्ठी भर के सब्ज़ मिर्चों की लूँगी और साथ दो टमाटर काफ़ी होते हैं। पुदीने के सारे पत्ते मैंने डंडियों से अलहदा कर लिए हैं। अब मैं इन सब चीज़ों को एंड में इकट्ठे वॉश कर लेती हूँ। स्टार्टिंग में मैं अलहदा अलहदा इनको वॉश नहीं करती हूँ। टैप का मैंने दूसरा ऑप्शन कर लिया है, इससे ये है कि धोने में आसानी हो जाती है, टाइम काफ़ी बच जाता है। पुदीना अच्छे से वॉश कर लेंगे, इसके बाद इसको स्टेनर में निकाल लेंगे और स्टेनर को बाउल के ऊपर रख देंगे ताकि शेल्फ़ भी गीला ना हो और इसका पानी भी अच्छे से निचड़ जाए। इसके बाद धनिया, धनिए को भी मैं अच्छे से वॉश करके पुदीने के साथ ही उसी स्टेनर में रख लूँगी। सेम ऐसे ही टमाटर और मिर्चों को भी अच्छे से क्लीन कर लेंगे और क्लीन करने के बाद उसे स्टेनर में रख लेंगे। साफ़ सुथरी हो गई है हर चीज़ और पानी अच्छे से निचड़ गया है। अब हमने ग्राइंडर में डाल के इसको ग्राइंड कर लेना है। सबसे पहले टमाटर ऐड करने हैं, ये बात आप जहन में रखिएगा, क्योंकि टमाटर जब ग्राइंड होते हैं तो वो पेस्ट सा बन जाता है। उस पेस्ट के अंदर बाकी मिर्चें और धनिया पुदीना भी इजीली मिक्स होके तो अच्छी सी चटनी बन जाती है।
I am hypnotized. What's up is down, what's left is right.
थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, टमाटरों की वजह से पानी बहुत थोड़ा ऐड करना पड़ता है। और इसके बाद हम इसको ग्राइंड करेंगे। देखिए थोड़ा सा धनिया पुदीना डालने से वो ऊपर मुंह तक मिक्सचर पहुंच गया, लेकिन जब ये ग्राइंड हो गए तो ये एंड में थोड़ा सा रह जाएगा, तो हमने इसको निकालना नहीं है। इसके अंदर ही बाकी धनिया पुदीना थोड़ा थोड़ा करके डालते जाना है और ग्राइंड करते जाना है। और इसी तरह से एक ही बारी के अंदर हमारी सारी Green Chutney रेडी हो जाएगी। मेरी फैमिली छोटी सी है तो ये इतनी सी चटनी पूरा महीना चल जाती है। तो आप लोगों की फैमिली अगर बड़ी है तो आप इस लिहाज से अपनी इन चीज़ों की मिकदार जो है वो ज़्यादा कर सकते हैं।
इसमें अब डेढ़ चम्मच नमक ऐड करना है, जो कि गलती से मुझसे रिकॉर्ड नहीं हो पाया, पता नहीं किस तरह से मेरे जहन से निकल गया रिकॉर्डिंग वाला बटन ऑन करना। और साथ ही तीन चम्मच इसमें ज़ीरे के डालें। अब इसमें हाफ़ टी स्पून ऐड करना है लहसुन का पेस्ट। जी हाँ, लहसुन का पेस्ट। अक्सर लोग पूछते हैं कि स्मेल नहीं आती, बिल्कुल स्मेल नहीं आती है और ये वही चीज़ है जिससे इतना ज़बरदस्त इसका जायका हो जाता है, पता ही नहीं लगता कि हमने लहसुन भी ऐड किया है और खाने वाले को फ़ील होता है कि वाकई कोई नई रेसिपी इनके हाथ लग गई है, ये कोई नई चीज़ है। तो ये देखिए जी, Green Chutney मेरी रेडी हो गई है। इसको अब मैंने इस एयर टाइट बॉक्स के अंदर डाल के तो फ्रिज में रख देना है, फ्रीज़र में नहीं रखना, फ्रिज में रखना है। और पूरा मंथ मेरा बहुत ही आसानी से सुकून से गुजर जाता है। टड़ा, it's done, मेरी Green Chutney रेडी है पूरे महीने के लिए। अब हम रेडी करने वाले हैं जी restaurant style pasta within 15 minutes. जी हाँ, सिर्फ 15 मिनट में परफेक्ट पास्ता रेडी हो जाएगा। बस आप लोगों ने एक्यूरेट ऐसे ही करना है जैसे मैं इस रेसिपी में बताऊंगी। वेजिटेबल लंबी लंबी मैंने कट कर ली हैं और साथ ही बोनलेस चिकन लेके उसे क्यूब्स की फॉर्म में कट कर लिया है। नॉन स्टिक पैन लेंगे, इसमें टू टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल जैसे ही गर्म होगा तो इसके अंदर वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। ये पेस्ट जैसे ही डल गोल्डन सा होगा, इसके अंदर हमने चिकन को ऐड कर देना है और चिकन को इसमें हमने तब तक फ्राई करना है, भूनना है जब तक चिकन का सारा कलर चेंज नहीं हो जाता। दूसरे चूल्हे पे साथ ही पास्ता बॉईल होने के लिए रख दें और ये देखिए within two to three minute के अंदर कितना अच्छा चिकन का कलर चेंज हो गया है। अब ये जो मिक्सचर में ऐड करी हुई क्या चीज़ है, हाफ कप आपने नीम गर्म पानी का लेके चिकन क्यूब इसके अंदर मिक्स कर लेना है और इस मिक्सचर को चिकन में डालना है। बहुत मज़े का सीक्रेट है ये। वन टीस्पून इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे और वन एंड हाफ टी स्पून हम टिक्का मसाला ऐड करेंगे। इसमें सॉल्ट इसलिए कम ऐड किया है क्योंकि चिकन क्यूब में पहले ही काफ़ी सॉल्ट होता है। टू टू थ्री मिनट के लिए इसको कवर करके रख देंगे। अब इसमें हमने सबसे पहले गाजरें ऐड करनी हैं क्योंकि गाजरों को गलने में टाइम लगता है। ये भी नहीं कि हमने गाजरें बिल्कुल ही गला लेनी है, इतना सिर्फ इनको हमने गलाना है कि इनका थोड़ा थोड़ा क्रंच बाकी भी रहे। अब इसको सिर्फ पाँच मिनट के लिए कवर करके रखना है और पाँच मिनट बाद इसके अंदर अब हमने बाकी वेजिटेबल्स ऐड कर देनी है, बंद गोभी, शिमला मिर्च और प्याज। इसके बाद इसमें हमने विनेगर, सोया सॉस और चिली सॉस, इनकी अमाउंट आपको साइड पे लिखी हुई नज़र आ रही होगी, इसी अमाउंट में डालना है और ऑरिगेनो भी ऐड कर देना है। मेरा एक्सपीरियंस इतना है तो इसलिए मैं मैयर नहीं करती हूँ, वैसे ही एक्यूरेट बन जाता है। इसके बाद मैं केचप जो है वो भी इसके अंदर ही ऐड कर देती हूँ। इसमें मैंने वन टेबल स्पून टोमेटो केचप और वन टेबल स्पून ही चिली गार्लिक सॉस डाला है। केचप इसके अंदर ऐड करने का फ़ायदा ये है कि इसका जायका बिल्कुल ऐसे ही परफेक्ट बन जाता है, बाद में हमें केचप अंदर ऐड नहीं करनी पड़ती है। और केचप के साशे मैं इसलिए यूज़ करती हूँ कि ये साशे पड़े रह जाते हैं, बड़ी पैकिंग यूज़ होती रहती है और बाद में डस्टबिन में जाते हैं, तो इस तरह ये पास्ता में स्पेगेटीज़ वगैरह में यूज़ हो जाते हैं। अब बॉयल्ड पास्ता जो है वो इसके अंदर हम ऐड कर देंगे और इसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो हमने मिक्सचर रेडी किया था वो नीचे ना पड़ा रह जाए।
Finally it's time to serve pasta और यम बहुत ही मज़े का बना था ये। अब हम बनाने वाले हैं जी Winter Special Soup. बहुत ही डिफरेंट रेसिपी मेरे हाथ लगी है। मेरा सूप कभी भी अच्छा नहीं बनता था, लेकिन इस रेसिपी से जब मैंने सूप ट्राई किया तो घर वालों को यकीन ही नहीं आ रहा था कि अफरा के हाथ सूप बन कैसे गया इतना अच्छा। वो भी आपने भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है। 250 ग्राम बोनलेस चिकन लेंगे और उसे क्यूब्स की फॉर्म में हम कट कर लेंगे और इसको हमने बॉल में निकाल लेना है क्योंकि हम इसको मैरिनेट करने लगे हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमने इसमें नमक ऐड कर देना है। नमक आप हस्बे ज़ायका ऐड करें जितना आप लोगों को पसंद है। और इसमें हमने साथ ही काली मिर्च डालनी है, लेकिन सिर्फ एक चुटकी जितनी डालनी है ताकि ज़्यादा ना हो जाए, क्योंकि हमने बाद में इसका सॉस भी रेडी करना है और उस सॉस में भी मिर्चें डलनी हैं। इसके बाद इसमें हमने विनेगर, सोया सॉस और चिली सॉस ऐड कर देना है। उसकी मेजरमेंट साइड पे लिखी हुई नज़र आ रही होगी, इसके अकॉर्डिंग आपने ऐड कर लेना है। और सोया सॉस याद रखेंगे हर चीज़ में ज़्यादा डलता है क्योंकि इससे ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट बनता है। अब चिकन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसको हम कवर करके वन एंड हाफ आवर के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। अब हमने रेडी करना है जी सॉस। तो सॉस की भी एक्यूरेट मेजरमेंट आप लोगों ने ऐसे ही रखनी है। थ्री टेबल स्पून आपने इसमें सोया सॉस ले लेना है। मेरा ये वाला स्पून छोटा है, वन टेबल स्पून के अकॉर्डिंग, तो इसलिए मैं इसमें ज़्यादा डाल रही हूँ। टू टेबल स्पून डालना है इसमें चिली सॉस और वन टेबल स्पून हमने इसमें डालना है विनेगर। इसके बाद इसमें हमने डालना है कॉर्नफ्लोर वन टेबल स्पून। अब नमक ऐड करना है। नमक आपने हस्बे ज़ायका ऐड करना है, ये ध्यान रखिएगा कि ज़्यादा ना हो जाए। और इसके बाद हमने दोबारा से काली मिर्च डालनी है, सिर्फ एक चुटकी। सॉस को अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है। अब हमारा चिकन भी मैरिनेट हो गया है और सॉस भी रेडी है। अब काम रह गया है वेजिटेबल की कटिंग का। वेजिटेबल्स की कटिंग के लिए ये मैंने एक नया चॉपर लिया है, इसे वेजिटेबल कटर भी कह सकते हैं। और अब मैंने इसको यहाँ पे फर्स्ट टाइम ट्राई करना है, तो आप लोगों को मैं रिव्यूज़ भी दूंगी कि मेरा एक्सपीरियंस इसके साथ कैसा रहा, बल्कि आप लोगों के सामने ही पहला एक्सपीरियंस होने वाला है। इसके जो ब्लेड हैं इसके नीचे इसको फिक्स करने के बाद इसके अंदर हमने वेजिटेबल डालनी है। वेजिटेबल थोड़ी मोटी मोटी कटी हों तो बहुत अच्छी चॉप हो जाती हैं। इसका ढक्कन अब अच्छे से फिक्स करने के बाद जो इसका इन्होंने बाहर पार्ट बनाया हुआ है इसको पुल करना है अपनी साइड पे और इसको आहिस्ता आहिस्ता करना है। यहाँ पे मैंने वीडियो की स्पीड तेज़ की हुई है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप लोग भी इतना तेज़ तेज़ करें, नहीं तो ख़राब हो जाएगा। तो आहिस्ता आहिस्ता इसको अपने अपनी तरफ खींचते जाना है। तो सूप में हमें वेजिटेबल बारीक बारीक चॉप हुई भी चाहिए होती हैं, लेकिन जैसे हम पास्ता वगैरह बनाते हैं उसमें ज़रा मोटी मोटी कटी हुई वेजिटेबल्स अच्छी लगती हैं। और वाह, देखें कितनी ज़बरदस्त चॉप हो गई हैं भाई, हाईली रिकमेंडेड है ये तो। बिल्कुल परफेक्ट। जितनी मुझे बारीक चॉप चॉप हुई हुई शिमला मिर्च चाहिए थी उतनी ही परफेक्ट चॉप हो गई है। अब मैंने गाजरों को इसमें चॉप करके देखना है। गाजरें तो मुझे लग रहा है कि मुश्किल ही होंगी क्योंकि ये ऑलरेडी हार्ड होती हैं। तो इसको भी अब चॉप करते हैं, लेकिन आप लोगों ने मैं फिर से बताऊं आहिस्ता आहिस्ता करना है। या वीडियो की स्पीड मैंने काफ़ी तेज़ की हुई है।
और गाजरें भी मेरी परफेक्टली चॉप्ड हो गई हैं तो ये कटर बेहतरीन है। टाइम कितना बच गया है। अलहदा अलहदा चॉप करने से सब्ज़ियाँ काटने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। जब भी कोई चाइनीज़ आप बनाते हैं, सारा टाइम ही सब्ज़ियाँ काटने का लगता है। बाकी मेन्यू रेडी करना कोई मुश्किल काम नहीं है तो इस कटर ने तो मेरी ज़िंदगी आसान कर दी। और ये तीनों वेजिटेबल्स आपके सामने विद इन फाइव मिनट्स मैंने इस कटर से काट के तो अपने बॉल में रख ली हैं। इसके बाद मैंने सबस प्याज लेके आई थी, इससे मैंने जो है सूप की डेकोरेशन कर ली है तो इसको भी मैं कट करके रख लेती हूँ। वेजिटेबल भी चॉप कर ली हैं हमने, इसके बाद हमारा सॉस भी रेडी है, चिकन भी मैरिनेट हो गया है, अनियन भी कट कर लिया है, ग्रीन अनियन। अब हमने सिर्फ अपना जो है सूप रेडी करना है। तो चले जी अब जल्दी जल्दी सूप रेडी करते हैं। देगची में वन टेबल स्पून ऑयल लेना है और उसमें हमने वन टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देना है और जैसे ही पेस्ट हमारा डल गोल्डन सा होने लगेगा तो इसके अंदर हमने चिकन ऐड कर देना है। और चिकन को हमने तब तक फ्राई करना है जब तक उसका कलर ना चेंज हो जाए। सेम हर चाइनीज़ का बनाते हुए हम इसी तरह ही करते हैं। इस पर हम प्याज वगैरह टमाटर वगैरह का मसाला नहीं बनाते हैं, सीधा हम लहसुन अदरक का पेस्ट ऑयल में डाल के तो अंदर चिकन को डाल के चिकन का कलर चेंज करते हैं। तो ये देखिए जी चिकन का कलर बेहतरीन सा चेंज हो गया है टेन मिनट्स के अंदर। इसमें अब हम चार से पाँच गिलास पानी के डालेंगे। आप अपने फैमिली के अकॉर्डिंग डाल लें, मैंने पाँच गिलास डाले थे और सूप इतना मज़े का बना था कि बिल्कुल भी नहीं बचा था। और साथ ही इसमें हमने जितनी भी चॉप की थी वेजिटेबल्स वो सारी ऐड कर देनी है और इसको अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है। इसके बाद इसमें हमने चिकन पाउडर ऐड करना है डाशी का। तो इसमें मैंने वन टेबल स्पून जो है वो चिकन पाउडर ऐड किया है। मेरा ये स्पून छोटा है तो इसलिए मैं इसमें दो चम्मच डाल रही हूँ। और फिर से इसको हम अच्छे से हिलाएंगे और इसको हम 10 मिनट के लिए पकाएंगे क्योंकि जो गाजरें हैं उसको गलने में थोड़ा टाइम लगता है। इसके बाद इसमें हमने जो सॉस रेडी किया था वो सॉस ऐड कर देना है। सॉस के लिए हमने बॉल को अच्छे से साफ़ कर लेना है। जब भी कोई चीज़ पकाएं तो रिस्क ज़ाया नहीं किया करें। इसको अब हमने तब तक पकाना है जब तक हमारा सूप थोड़ा थोड़ा सा गाढ़ा ना हो जाए। अब स्पून चेंज कर लेते हैं जी। ये आ गया जी सूप वाला स्पून, इससे पकाने का तो मज़ा बहुत आएगा। ये देखें सूप की शक्ल ही बता रही है कि सूप मेरा अब थोड़ा थोड़ा गाढ़ा हो गया है तकरीबन पाँच मिनट बाद। अब हमने इसको कवर करके रख देना है। जब तक हमारा सूप 10 मिनट के लिए कवर है, हमने यहाँ पे थ्री टेबल स्पून जो है कॉर्नफ्लोर के लेने हैं और उसमें हाफ़ कप पानी का डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। After five to ten minutes ये देखें जी सूप फुल पक रहा था तो इसके अंदर आहिस्ता आहिस्ता कॉर्नफ्लोर डालते जाना है और चम्मच को हिलाते जाना है। और इसके बाद हमने सूप को दो से तीन मिनट तक पकाना है जब तक प्रॉपर सूप वाली शेप ना आ जाए, मतलब सूप गाढ़ा गाढ़ा ना हो जाए। ये देखें सूप कितना गाढ़ा है, बिल्कुल टेक्सचर आ गया है सूप वाला। इसके अंदर अब दो बड़े साइज़ के मैंने अंडे लेके अच्छे से फेंट लिए थे। अंडा डालने का तरीका सही ये है कि आप सूप को हिलाते जाएं, स्मूथली हिलाते जाएं और फिर अंडा डालते जाएं। और अंडा डालने के फ़ौरन बाद आग बंद कर दें। कई लोग ये सोचते हैं कि अंडा कच्चा तो नहीं रह गया, नहीं, सूप ऑलरेडी भाई इतना गर्म होता है कि अंडा डालते साथ ही पक जाता है।
Soup अब रेडी है तो आग बंद कर देंगे और साथ ही इसको बॉल में निकाल के सर्व करेंगे। तो ये देखिए जी बॉल में मेरा सूप, Winter Special Soup एक बिल्कुल डिफरेंट रेसिपी के साथ आपके सामने हाजिर है और आप लोगों को वीडियो में देख के अंदाज़ा हो रहा होगा कि कितना परफेक्ट सूप बना होगा। तो आप लोग भी ज़रूर सारी रेसिपी ट्राई कीजिएगा। मुझे दें इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।